Hello guys, welcome back to our channel college tutor. So आज हम सभी अपने अनकवर्ड कॉन्सेप्ट रिवाइज करेंगे, मतलब पढ़ेंगे, और दूसरा आपको इस टाइम का रिवाइज करना चाहिए वो हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, सबसे पहला लेबर टर्नओवर। लेबर टर्नओवर का मतलब क्या होता है कि भाई लेबर हमारी एक साल में कितनी आ जा रही है उसको हम लेबर टर्नओवर कहते हैं। ठीक है, इसका डेफिनेशन क्या है? It denote the percentage change in the labour force of an organisation. Alright, अब इसके कुछ मेथड से निकालने के, वो मेथड क्या है अभी हम समझते हैं। सबसे पहले इसके तीन मेथड हैं। पहला method separation method. Separation method क्या कहता है कि लेबर टर्नओवर का फॉर्मूला क्या है। सेपरेशन मेथड के अकॉर्डिंग सेपरेट मतलब कि सेपरेट हो गए, वो अब निकल चुके हैं। अब हमारी ऑर्गेनाइजेशन में कितने हैं, जितने रह गए हमको उनका सोचना है, जो निकल गया वो निकल गया, वो सेपरेट हो गए। ठीक है, सेपरेशन मेथड के हिसाब से क्या फॉर्मूला है? Number of employee left during the period upon average number of employee during the period multiply 100। ठीक है, इसका मतलब जो एम्प्लॉय अभी हमारी ऑर्गेनाइजेशन में रह गए वो अपॉन जितने एवरेज एम्प्लॉय थे पूरे साल में वो मल्टीप्लाई 100, तो आपका लेबर टर्नओवर आ जाएगा अकॉर्डिंग टू सेपरेशन मेथड। अब इसका एक एग्जांपल देखते हैं। हमारी स्टार्टिंग में कंपनी के 100 लेबर थे, बट एट the end हमारे लेबर 80 रह गए। तो इसके हिसाब से क्या कहता है कि भाई लेबर एम्प्लॉय लेफ्ट कितने लेफ्ट हैं, 80 लेफ्ट हैं। सो 80 एवरेज कितने थे, एवरेज आपके 80 plus 100 upon 2 that is 90। So 80 by 90 multiply 100, आपको इसका परसेंट निकालना है जो कि होता है आपका 88.88%। ठीक है, सो लेबर टर्नओवर आपकी 88.88% है अकॉर्डिंग टू सेपरेशन मेथड। ठीक है, अब इसका दूसरा मेथड है, तो वो दूसरा मेथड क्या है आपका, रिप्लेस मेथड। ठीक है, कि भाई रिप्लेस मेथड के हिसाब से क्या फॉर्मूला होता है लेबर टर्नओवर का, आपको ये पता लगाना है। ठीक है, so number of worker replace during the period upon average number of worker during the period multiply 100, ये आपका रिप्लेस मेथड से फॉर्मूला होता है। इन तीनों मेथड से आपके पास लेबर टर्नओवर निकलता है। ये आपका बेसिक है जो आपको पता होना चाहिए, वैसे पेपर में नहीं आता तो इसकी आप इतनी टेंशन ना ले, क्योंकि इसके न्यूमेरिकल्स ना इसके कॉन्सेप्ट पेपर में अब तक पूछे नहीं गए हैं। बट स्टिल अगर फ्यूचर में आ जाए तो एटलीस्ट आपको फॉर्मूला याद हो तो आप कर देंगे। ठीक है, सो रिप्लेसमेंट, अब इसको याद कैसे करना है। सेपरेट का मैंने बताया था भाई वो सेपरेट हो गए, वो अपने आप हमारी कंपनी से चले गए, अब जो बचे हैं हमको उनका सोचना है। रिप्लेस, हमने भाई रिप्लेस कर दिया, रिप्लेसमेंट रिप्लेस, इसको आप अटैच कर सकते हो। इससे कैसे याद करेंगे, number of worker replace during the period upon average number of worker multiply 100, इस ये आपका रिप्लेसमेंट मेथड है। तीसरा है फ्लक्स मेथड। फ्लक्स मतलब कि यार अलग ही मेथड है ये वाला, नाम आपको नाम से याद हो जाएगा। इसमें क्या होता है, ये कॉम्बिनेशन होता है।
किसका? Number of separation plus number of addition, ठीक है। ये आपको क्वेश्चन में गिवन होंगे इन केस अगर क्वेश्चन आएगा तो, ठीक है। So number of separation plus number of addition upon average number of worker multiply 100, ये होता है आपका लेबर टर्नओवर का formula according to flux method, ठीक है। इन तीनों मेथड से क्या निकलता है? Labour turnover. चिंता ना करें, क्वेश्चन में आपके ऐसा नहीं पूछेगा कि what is replacement method, ठीक है। सो इतना घबराने की जरूरत नहीं है। उसके बाद जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और जो पेपर में आता ही आता है वो है लेबर कॉस्ट कंट्रोल, ठीक है। वो भी आपका लेबर कॉस्ट कंट्रोल का ही पार्ट था, ये आपको याद रखना है। बट अब हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, जो हम वेजेस देते हैं हम उनको प्लान कैसे करते हैं, उनका एक सिस्टम कैसे बनाते हैं। So there are 6 techniques और method to compute the wages, ठीक है। अब वो कौन कौन से हैं ये आपको समझना है, ये आपको दिमाग में इतनी बुरी तरह घुसा लेना है। मैं बैट लगा सकता हूं इस पे कि इसका एक ना एक क्वेश्चन आएगा, वो भले ही 15 नंबर में आए या फिर 22.5 में आए, इन दोनों में से एक ना एक क्वेश्चन आने ही वाला है, ठीक है। वेजेस का इन दोनों सेक्शन में एक ना एक क्वेश्चन आने वाला है, तो आपको ये पक्का करके जाना है, ठीक है। सो पहला मेथड है Taylor's differential piece wage rate system. ये आपने 12th में पढ़ा होगा कि पीस वेज रेट सिस्टम है क्या। सो ये वही है, ठीक है। इसके हिसाब से क्या होता है कि सबसे पहली चीज, इसमें आपकी मिनिमम वेजेस की गारंटी नहीं होती, ठीक है। अगर कंपनी ने बोला है कि भाई हमको इतना प्रोडक्शन करना है स्टैंडर्ड और XYZ% आपका मिनिमम है, तो मिनिमम आपको करना पड़ेगा within given period of time, ठीक है। इसमें आपकी मिनिमम वेजेस गारंटी नहीं होती, ठीक है। अब इसके हिसाब से हम कंप्यूट कैसे करते हैं आप ये समझिए। अगर किसी ने नॉर्मल या फिर हम कहें कि अगर किसी ने स्टैंडर्ड रेट से, फॉर एन एग्जांपल मैंने सेट कर दिया कि भाई हमको 100 यूनिट प्रोड्यूस करनी है, सो अगर किसी ने 100 यूनिट से कम प्रोड्यूस किया तो उसको 80% ऑफ the wages मिलेगा। क्या मिलेगा? 80% ऑफ the wages, ठीक है। वहीं अगर किसी ने 100 से ऊपर कर दिया तो उसको 120% ऑफ the wages मिलेगा। क्या मिलेगा? 120% ऑफ the wages, ठीक है। और जिसने 100% किया उसको तो उतना मिलेगा ही मिलेगा, उसकी तो कोई टेंशन ही नहीं है। अब तीसरी लाइन क्या कहती है कि जो हायर रेट है वो 150% है लोअर रेट का, ठीक है। जो हायर रेट है वो 150% है लोअर रेट का।
तो आपका Taylor differential piece wage rate system यही कहता है, पीस रेट सिस्टम आपका यही कहता है, ठीक है। 100 से कम 80%, 100 से ऊपर 120, 100 किया तो आपको 100% वेजेस मिलेगी। इसमें मिनिमम वेजेस की गारंटी नहीं होती। इसको डिफरेंशियल पीस रेट हम क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें डिफरेंट परसेंटेज से डिफरेंट वेज मिलती है, ठीक है। इसमें डिफरेंट रेट से डिफरेंट वेज मिलती है। <clears throat> ऑलराइट, अब इसका अगर आपको इसको डिटेल में पढ़ना है तो प्लीज आप गूगल पर जाके पढ़ सकते हैं। अभी मैं आपको डिटेल में ये नहीं पढ़ा सकता, मैं बस आपको इसकी छोटी सी क्रीम दे रहा हूँ, जो इसका ग्रिप्स होता है ना, निचोड़ का, मैं इसका निचोड़ दे रहा हूँ आपको, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है Merrick's multiple piece rate system. Merrick's multiple piece rate system, इसके हिसाब से क्या है कि अगर किसी ने 83% और 100% के बीच में प्रोडक्शन किया है, ठीक है, अगर किसी ने 83% से 100% के बीच में प्रोडक्शन किया है तो उसको 110% ऑफ ऑर्डिनरी पीस रेट मिलेगा, ठीक है। 83 से 100 110, अगर किसी ने 100 या फिर उससे ऊपर किया है तो उसको 120 से 120% ऑफ ऑर्डिनरी पीस रेट मिलेगा, ठीक है। अगर किसी ने 120 क्या कहते हैं 100 या फिर उससे ऊपर परसेंट किया है तो उसको 120% ऑफ ऑर्डिनरी पीस रेट मिलेगा, ठीक है। अगर किसी ने 83% से कम किया है तो उसको 100% से कम रेट मिलेगा, ठीक है। ये इसमें रेक्टिफाई नहीं है कितना मिलेगा, उसको 100% मिलेगा, सॉरी उसको 100% मिलेगा। अगर किसी ने 83 से पर कम किया है तो उसको 100% मिलेगा, ठीक है। इसके बाद ये क्या कहता है कि इसमें भी आपके मिनिमम वेज की गारंटी नहीं है, इसमें भी आपका स्टैंडर्ड सेट होता है कि आपने अगर इससे कम किया तो आपको वेजेस नहीं मिलेगी, ठीक है। ये क्या था? ये था मैरिक्स का। मैरिक्स में 83 याद रखो, टेलर में आपका नॉर्मल है वो याद रखो। 100 से अगर 100 किया तो 100% मिलेगा, 100 से कम किया 80, 100 से ऊपर किया 120। इसमें मिनिमम वेज की गारंटी नहीं है, मैरिक्स में भी मिनिमम वेज की गारंटी नहीं है, ठीक है। इसके बाद आता है आपका Gantt task and bonus system. इसमें मेन चीज क्या है? इसमें मिनिमम वेज की गारंटी है। क्या है? इसमें मिनिमम वेजेस की गारंटी है, ठीक है। और ये आपको कॉम्बिनेशन है टाइम वेजेस का, पीस वेजेस का एंड बोनस का, ठीक है। ये आपका कॉम्बिनेशन है इन तीनों चीज का। अब एक बात समझो, अगर वर्कर ने टारगेट को अचीव कर लिया within standard of time, within standard of time, so उसको गारंटी मिनिमम वेज तो मिलेगी ही मिलेगी, उसको मिनिमम वेज तो मिलेगी मिलेगी, प्लस उसको बोनस मिलेगा। क्या मिलेगा उसको? बोनस मिलेगा इसके साथ साथ। और ये बोनस आपका फिक्स होता है, जो आपका गारंटीड पीस रेट होता है उसका कुछ परसेंट आपका बोनस फिक्स होता है, ठीक है। इन शॉर्ट, अगर मैंने फिक्स मिनिमम वेज रख रखी है 200 रुपीज, सो बोनस 200 का कुछ परसेंट आपका फिक्स है। Let's say कि 20% बोनस आपका फिक्स है, सो आपको गारंटीड मिनिमम वेज तो मिलेगी मिलेगी 200 रुपीज, बट 20% ऑफ 200 भी मिलेगा जो कि आपका 40 होता है। मतलब आपको टोटल वेज कितने मिलेगी? 240 मिलेगी। अगर आपने काम अचीव कर लिया, और काम अचीव तो कर लिया लेकिन विद इन स्टैंडर्ड टाइम, जितना हमने टाइम बताया था उसी के बीच में आपने काम अपना अचीव कर लिया। अब कुछ वर्कर बहुत अच्छे होते हैं, वो काम पहले ही खत्म कर देते हैं टाइम से। उनके लिए क्या है? उनके लिए है higher piece rate. Higher piece rate मतलब अगर यहाँ पे 200 है तो शायद यहाँ पे 300 हो या फिर 400 हो, वो आपका गिवन होता है, वो आपका पहले से ही एस्टिमेट है, ठीक है। आपको इसमें ये नंबर्स लिखने की जरूरत नहीं है, मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूं, ठीक है। अगर वर्कर ने काम अपना टारगेट अचीव कर लिया before the standard time period, so he or she will get higher piece rate, ठीक है, which includes bonus, जिसमें बोनस इंक्लूड होगा, ठीक है। इसके बाद इसमें कुछ और कॉन्सेप्ट भी हैं। ये इसका ब्रीफ है जो मैंने अब तक समझाया, वो कैसे कैलकुलेट होता है आप ये समझो। पहले आउटपुट बिलो स्टैंडर्ड, इसमें आपका फिक्स होता है। अगर आपने इसमें फिक्स मिनिमम वेजेस गिवन है, अगर आपने एक किया है सो एक यूनिट का let's say कि 20 आपका फिक्स है, अगर आपने 10 किया है सो आपको 200 मिलेंगे। हमने कहा था कि भाई आपको 15 तो करनी करनी है मिनिमम, ठीक है, आपको 15 आपका टारगेट है, सो 15 आपका टारगेट है, 15 मल्टीप्लाई 20 मतलब 300 आपकी वेजेस बन गई। वहीं आपने अगर 14 किया सो ऐसा नहीं है कि हम आपको भगा देंगे यहां से काम से, आपको 14 मल्टीप्लाई 20 जो कि आपका 280 होता है, आपको इतनी वेजेस मिलेगी। इसका मतलब यहाँ पे आपकी मिनिमम वेजेस की गारंटी है, ठीक है। पहला अगर बिलो स्टैंडर्ड है, दूसरा अगर स्टैंडर्ड है, तीसरा अगर स्टैंडर्ड से अबव है। सो आपको पेमेंट इस केस में कैसे मिलेगी? अगर आपका बिलो स्टैंडर्ड है, आपका गारंटीड टाइम रेट गिवन है, टाइम के हिसाब से आपका गारंटीड वेज गिवन है। दूसरा आपने स्टैंडर्ड मतलब आपने टाइम पे अचीव कर लिया, टाइम गिवन टाइम अचीव कर लिया आपने अपना टारगेट, सो टाइम वेजेस तो मिलेगी मिलेगी, plus 20% of 20% usually bonus of the time. मतलब जो बोनस का मैंने आपको परसेंट बताया था कि फिक्स रेट का कुछ percent is equal to bonus, so bonus आपका 20% फिक्स होता है। ये मैं कौन सी पढ़ा रहा हूं? ये मैं आपको जाइंट Joint task and bonus system, ठीक है। इस केस में आपको 20% ऑफ फिक्स्ड वेजेस आपका बोनस कहलाता है, ठीक है। सो टाइम वेजेस तो आपको मिलेगी मिलेगी, प्लस 20% आपको बोनस मिलेगा, ठीक है। उसके बाद अगर आपने स्टैंडर्ड से, मतलब आपने स्टैंडर्ड से पहले काम कर लिया, अबव स्टैंडर्ड का मतलब यहाँ पे ये है कि हमने आपको टारगेट दिया था 100 का और आपने 100 का हमने टारगेट दिया था एक घंटे में और आपने एक घंटे में 120 का आउटपुट दिया, तो वो अबव स्टैंडर्ड है। उस केस में आपको क्या मिलेगा, आपको higher rate on worker whole output, मतलब कि जितना आपने आउटपुट दिया है उसका हायर रेट मिलेगा। Let's say 20 आपका स्टैंडर्ड था, हायर अगर आपका 30 है, सो 30 मल्टीप्लाई बाय 20 आपके लिए वेजेस हो जाएगी उस दिन की, ठीक है। ये समझ में आ गई? हाँ जी सर आ गई। अब जो तीसरा है, जो चौथा है, वो है आपका एमरजेंस इफिशियंसी रेट। ये रेट क्या कहता है, इसमें भी आपकी मिनिमम टाइम वेजेस की गारंटी है। इफिशियंसी की बात करी है तो आप इफिशियंसी को टाइम से ज्वाइंट कर सकते हो, ठीक है। सो इसमें आपकी मिनिमम टाइम वेज गारंटीड है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। उसके बाद आपको क्या याद रखना है, अगर किसी ने 66.6% तक का प्रोडक्शन किया, मतलब अगर किसी ने 0% से 66.6% का प्रोडक्शन किया, सो उसको मिनिमम टाइम वेजेस मिलेगी, बट उसको बोनस नहीं मिलेगा। अगर किसी ने 66.6% से 100% तक किया तो उसका बोनस जो है वो वेरी होगा, कहां से, from 0.01% to 20% according to their work, ठीक है। अगर किसी ने 100% से ज्यादा काम किया है सो उसको 1% for each 1% of efficiency in addition of 20%, 20% का बोनस आपका फिक्स है, बट उसके आगे आपने जितना एक्स्ट्रा काम किया है उस आपकी इफिशियंसी का 1% आपको मिल जाएगा, ठीक है। ये किस में है, ये आपका एमरजेंस इफिशियंसी प्लान है। अगेन अगर आपको इसको डिटेल में रीड करना है तो आप गूगल पे जाएं, आपको ये पूरा कंटेंट मिल जाएगा, ठीक है। आप वहां से इसको रीड आउट कर ले। And I highly recommend कि आप इसको एक बार रीड आउट करें, क्योंकि इसके पेपर में आने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं, ठीक है। अब जो जिस वेजेस के ऊपर आपके क्वेश्चंस आते हैं वो क्या है, आप वो समझिए। हेल्सी प्रीमियम बोनस प्लान, इस पे आपका पिछली बार क्वेश्चन आया था प्रैक्टिकल का, और इस बार भी आ सकता है। बहुत सिंपल फॉर्मूला है इसका, ठीक है। सबसे पहले ये है क्या, If the worker is able to complete the work before the standard time allowed, he is given bonus for the time saved. See, इसमें क्या होता है, अगर आपने काम या फिर वर्कर ने काम खत्म कर लिया before the standard time, so उसने जितना टाइम बचाया है उसके हिसाब से उसको बोनस मिलेगा, ठीक है। Let's say मैंने 100 100 मिनट्स दिए थे काम करने के लिए और उसने 80 मिनट्स में काम कंप्लीट कर दिया, तो उसने मेरे लिए 20 मिनट सेव करे हैं, सो 20 मिनट्स का उसको बोनस मिलेगा, ठीक है। अब इसमें अर्निंग की कैलकुलेशन कैसे होती है आप ये जानो। इसका फॉर्मूला है, सबसे पहले उसने कितने घंटे काम किया मल्टीप्लाई उसका रेट क्या है, ठीक है। लेट से उसने 8 आवर्स काम किया, ठीक है, और उसका रेट है 100 पर आवर, ठीक है। उसके बाद उसने कितना टाइम सेव किया, लेट से मैंने उसको 10 घंटे का काम करने के लिए दिया था, ठीक है। सो 1/2 मल्टीप्लाई 10 मल्टीप्लाई उसका रेट कितना बताया था मैंने यहाँ पे 100 बताया था, तो यहाँ पे 100 आ जाएगा, ठीक है। इन शॉर्ट 500 उसका क्या बन गया, बोनस बन गया, और उसका काम 800, मतलब 800 प्लस 500 is equal to 1300 उसका वेजेस बन गई। समझ में नहीं आई? फिर से समझते हैं। मैंने आपको काम दिया, भैया आपको एक काम 10 घंटे में खत्म करना है आज के दिन, ये मैंने आपको टारगेट दिया था, ठीक है। आपने वही काम मेरे लिए 8 आवर्स में कंप्लीट कर दिया, सेम प्रोडक्शन, ठीक है। और आपका जो टाइम वेजेस है वो है 100 रुपीज पर आवर, मतलब आपका एक घंटे के लिए आप 100 रुपये चार्ज करते हो, बट आपने काम तो 8 घंटे में खत्म कर दिया। सो क्या मैं आपको 800 रुपये देके छोड़ दूं? क्यों? आपने मेरे लिए 2 घंटे बचाए हैं, तो उसका कुछ ना कुछ तो आपको मिलना चाहिए, राइट। सो उसमें क्या होगा, आपके लिए 800 तो फिक्स है, ठीक है, 100 मल्टीप्लाई 8 वो तो फिक्स है। उसके बाद 1/2 आपने जो टाइम सेव किया है, कितना टाइम सेव किया है, 2 आवर्स मल्टीप्लाई 2, आपने 2 घंटे मेरे लिए सेव करे हैं। उसके बाद आपका रेट कितना है, 100 रुपए, तो 100 यहाँ पे आ जाएगा। सो 2 से 2 कट जाएगा, यहाँ पे आपकी वेजेस कितनी हो जाएगी, 900 आपकी आज के दिन की वेजेस हो जाएगी, ठीक है। यही आपका हेल्सी प्रीमियम बोनस का प्लान है, ठीक है। इसके बाद लास्ट प्लान जो है वो है आपका रोहन प्रीमियम बोनस प्लान, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें बस आप फॉर्मूला याद रखो, इसका फॉर्मूला सिमिलर है उसकी तरह। कैसे, आपने कितने घंटे काम किया प्लस उसके मल्टीप्लाई उसके रेट, ठीक है, और आपने कितना टाइम मेरे लिए सेव किया मल्टीप्लाई आपने कितना काम किया upon allowed multiply rate. Sir ये आपने क्या बोल दिया, हमको घंटा समझ नहीं आया कुछ भी, अभी समझते हैं। देखिए मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूं अभी। Let's say मैंने आपको सेम क्वेश्चन है, मैंने आपको 10 घंटे के लिए काम करने के लिए दिया था और आपने वही काम मेरे लिए 8 आवर्स में कर दिया। आपका 1 घंटे का प्लान है 100 पर आवर्स, ठीक है। सो आपने कितने घंटे काम किया, 8 घंटे काम किया, हाँ या ना? हाँ जी। सो 8 8 मल्टीप्लाई कितने घंटे आपका रेट क्या है, 100 पर आवर मल्टीप्लाई 100, ठीक है, plus bracket on time save, आपने कितना टाइम सेव किया है, 100 10 माइनस 8 2 टाइम आपने मेरे लिए सेव किया है। टाइम टेकन मतलब कि आपने कितना टाइम लिया, 8 आवर्स लिया था, हाँ जी सर लिया था, सो 8। मैंने आपको कितना टाइम अलाउ किया था, टाइम अलाउड कितना टाइम किया था, 10 अपॉन 10 मल्टीप्लाई आपके रेट क्या है 100। अब बस में कुछ आ रही है? हाँ जी सर थोड़ा थोड़ा आ रहा है, आप इसको सॉल्व भी कर दो, ऐसे मत छोड़ो इसे, कर देते हैं। उसके बाद कट जाएगा, ये आपका आ गया 16 और ये आपका आ गया 160, ठीक है, क्या आ गया ये 160, 160 और यहाँ पे प्लस 800, यहाँ पे आपकी वेजेस आ गई 960, ठीक है, तो 960 आपकी उस दिन की वेजेस होगी, ठीक है। बात समझ में आ रही है? हाँ जी सर आ रही है, ठीक है। सो ये आपका क्या है, ये आपका न्यूमेरिकल है on the basis of Ravan premium bonus plan. इसका न्यूमेरिकल आएगा, इसका ऐसा नहीं आता कि आप इसको एक्सप्लेन कर दो, अगर आ भी जाए आपको फॉर्मूला लिखना है, फॉर्मूले को ही आपको पैराग्राफ में एक्सप्लेन कर देना है, then एक न्यूमेरिकल छोटा सा जैसे मैंने बनाया वैसे बना के आप सॉल्व कर दो, आपके पूरे मार्क्स आ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको वैल्यूएशन ऑफ स्टॉक नहीं पढ़ाया था, वो क्या है, कुछ नहीं है, इसका बस बेसिक समझना है, जो इंपॉर्टेंट है वो आपका लीफो और फीफो ही है, और एक और दो है आपके हीफो और average method. LIFO last in first out, इसमें क्या होता है, लेट से आपके यहाँ पे मटेरियल आया था 1 जैन को, 1 फेब को एंड 1 मार्च को, ठीक है। चलो एक और महीना ले लेते हैं, ठीक है। आपके पास इस महीने में मटेरियल आया था 100, 200, 300, 400। आज है आपकी 2 अप्रैल, ठीक है। लीफो में क्या होगा, लास्ट एंड फर्स्ट आउट, ठीक है। सबके रेट डिफरेंट है। Let's say कि 100 को हमने 100 यूनिट परचेज करी थी 2 रुपए में, मतलब हमने 100 वाली यूनिट 2 पर पीस हमने परचेज करी थी, 200 वाली हमने 3 पर पीस हमने परचेज करी थी, 300 वाली हमने 2 पर पीस परचेज करी थी, 400 वाली हमने 4 पर पीस परचेज करी थी। लीफो में क्या होगा, जो लास्ट इन है, ठीक है, वो पहले जाएगा। लास्ट कौन सा है, अप्रैल में आया था। मैंने बोला कि भाई मुझको 500 की यूनिट परचेज करनी है, ठीक है, ये सप्लायर के पास सप्लाई हुई है और मैं उसका कस्टमर हूं। मैंने बोला कि मुझे 500 यूनिट चाहिए। अब वो 500 यूनिट कौन सी देगा, ये दोनों देगा, कुछ इसमें से देगा, कुछ इसमें से देगा, कैसे देगा? सो लीफो के हिसाब से वो पहले लास्ट यूनिट देगा जो उसके पास आखिरी आई है।
ठीक है। तो 4 मल्टीप्लाई 4, 4 मल्टीप्लाई 400 आ जाएगा। Then 100 unit, अब आपकी कितनी बची है, 100 यूनिट बची है। अब वो 100 यूनिट कहाँ से देगा, यहां से देगा, यहां से देगा या फिर यहां से देगा? सर वो एक मार्च से देगा, आपको इतना भी नहीं पता, ये तो last in first out method है। सो आपकी 100 यूनिट से वो दे देगा। रेट कितने थे, 2 के रेट थे। ये है आपका LIFO, last in first out. अब आता है FIFO, first in first out. Again मुझको 500 परचेज करनी है, मैं जाऊंगा कि सर मुझको 500 यूनिट चाहिए, तो वो कहां से देगा, लास्ट से देगा? नहीं नहीं सर आप गलत बोल रहे हो, वो देगा फर्स्ट से, जो उसका फर्स्ट इन, जो उसका सबसे पहले आया था। 100 यूनिट उसने यहां से दे दी, 100 मल्टीप्लाई 2, then कितनी बची, 400 बची। 400 में से 200 यूनिट उसने यहां से दे दी, 200 मल्टीप्लाई 3, कितनी बची, 200 बची 500 में से। तो वो 200 यूनिट 300 में से देगा या फिर 400 में से देगा? सर वो 300 में से देगा। सो वो 300 में से 200 यूनिट दे देगा ऑन the rate of 2। ये है आपका फीफो। अब है हाईएस्ट इन फर्स्ट आउट। इसमें क्या है, जो आपकी सबसे महंगी आई है वो आप सबसे पहले सेल कर दो, ठीक है। मतलब पहले आप ये सेल करो, उसके बाद आप ये वाली सेल करो 3 वाली, उसके बाद आप 2 वाली सेल करो। इसके हिसाब से, हीफो के हिसाब से ये होता है। और ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है लीफो और फीफो। ये दोनों आ भी सकते हैं, बट हीफो तो मुश्किल ही आएगा, ठीक है। सो ये दोनों आप एक बार पढ़ के चले जाना, ये मेरी रिकमेंडेशन है। बाकी अगर आप चारों पढ़ना चाहते हो तो आप पढ़ लो, कोई टेंशन नहीं है, आपके लिए अच्छा ही है, ठीक है। इसके बाद अपन लोग पढ़ते हैं, ये क्वेश्चंस लास्ट ईयर के थे, ओवरहेड क्लासिफिकेशन। ऑल्दो ये आप सबको पता होगा कि ओवरहेड का मतलब होता है इनडायरेक्ट, ठीक है। सो इसके क्या क्या क्लासिफिकेशंस हैं। सो बाय फंक्शन, कंपनी के फंक्शन क्या होते हैं, production overhead, administrative overhead, selling overhead and distribution overhead. By behaviour, fixed overhead and variable overhead. ये सब इसको I hope कि ये सब एक्सप्लेन करने की जरूरत ना पड़े, ये बहुत ईजी टर्म है, अब तक आपको ये समझ जाना चाहिए कि है क्या। उसके बाद by element, indirect material, indirect labour, indirect expenses, ठीक है। ओवरहेड का मतलब होता है इनडायरेक्ट कॉस्ट, सो जितने भी इनडायरेक्ट कॉस्ट हैं वो इसके अंदर आ जाएगी, ठीक है। समझ गए? हाँ जी सर समझ गए। अब जो आखिरी स्लाइड है, बट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट स्लाइड है कि आपको इस टाइम क्या क्या रिवाइज करना चाहिए। सबसे पहले इग्नोर कर दो जो आपको नहीं आता, भूल जाओ, सोचो कि वो कॉन्सेप्ट ही गलत है क्वेश्चन बुक में, मुझे करना ही नहीं है, ठीक है। सो भूल जाओ, जो नहीं आता उसको भूल जाओ, अभी जो आता है बस वो रिवाइज करो, ठीक है। सबसे पहले यूनिट 1 पूरी रिवाइज कर लेना। इसमें से आपसे आपके क्वेश्चंस क्या क्या आने की क्या कहते हैं उसे, संभावनाएं हैं। पहला है cost accounting, दूसरा क्लासिफिकेशन, और अगर टेक्निक आ गई तो आ गई, वरना मुश्किल आती है। Not technique, method, अगर आपके मेथड आ गए तो आ गए, वरना कोई बातें नहीं है। जो इसका प्रोसेस है, प्रोसेस ऑफ इंस्टॉलेशन, वो आप एक बार पढ़ के चले जाना, बाकी वो इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, बट स्टिल पढ़ के चले जाना, मेरे कहने पे मत जाओ, मैं तो बस बोलता रहता हूँ वैसे ही, ठीक है। उसके बाद जो आपका क्वेश्चन डेफिनेटली आएगा वो एक क्वेश्चन है आपका कॉस्ट शीट का, इसके लिए लिखवा के ले लो, ये क्वेश्चन आपका पक्का आएगा, ठीक है। उसके बाद जो एक क्वेश्चन डेफिनेटली आएगा वो आएगा इंसेंटिव वेजेस पेमेंट सिस्टम, जो मैंने अभी आपको 6 टेक्निक बताई है, उसमें से एक ना एक टेक्निक 101% आनी ही आनी है। सो प्लीज प्लीज उनको करके चले जाना, वरना आपके साथ काफी बुरा हो सकता है, ठीक है। उसके साथ पीवी रेशियो इंपॉर्टेंट है, BEP break even point important है, और income statement by marginal cost, by marginal costing and absorption costing, ठीक है। ये आप एक बार पढ़ के चले जाना, अगर आपको ना भी आए तो इनके आप फॉर्मेट रट लो, एटलीस्ट आप फॉर्मेट बना के आ जाओ तो आपको कुछ ना कुछ मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। उसके बाद लीफो, फीफो और हीफो भी पढ़ के चले जाना, कोई इतनी गल है नहीं, बट लीफो और फीफो ज्यादा डीपली पढ़ना, ठीक है, इजी है और चांस भी है आने के। उसके बाद element of cost sheet, see element of cost different है, element of cost sheet different है। अगर उसमें आ जाए element of cost in the perspective of cost sheet, तो वो एलिमेंट ऑफ कॉस्ट शीट पूछ रहा है। अगर इसमें सिंपल आ जाए what is element of cost, so element of cost आपके तीन ही हैं, labour, material, expenses. But element of cost sheet क्या है? Prime cost, factory cost, administration cost that is office cost and total cost, ठीक है। सो आपको एलिमेंट ऑफ कॉस्ट शीट याद करना है। उसके बाद जो इसके न्यूमेरिकल आते हैं, कॉस्ट शीट स्टेटमेंट की बात नहीं कर रहा हूं मैं कॉस्ट शीट की बात नहीं कर रहा हूं, मैं कर रहा हूं एलिमेंट ऑफ कॉस्ट शीट के बिहाफ पे भी न्यूमेरिकल आते हैं, बहुत ईजी होते हैं। लास्ट ईयर भी क्वेश्चन आया था, I guess 15 marks में आया था वो, और बहुत ईजी क्वेश्चन था। प्लीज इसके आप एक दो न्यूमेरिकल कर लेना, आपके लिए काफी अच्छा रहेगा। उसके बाद last but not the least, last year paper is the bible for you, ठीक है। लास्ट ईयर पेपर एक बार रीड आउट कर लो, उसके सारे थियोरेटिकल क्वेश्चन जितने भी आए हैं उसको एक बार रीड आउट कर लो, तो आपके लिए अच्छा होगा, ठीक है। सो एट the end, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, अगर आपको कुछ ना कुछ हेल्प मिली हो इस वीडियो से, सो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, प्लीज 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 लाइक कर दिया करो। अगर आप कुछ डाउट हैं सो कमेंट बॉक्स में डालें और हमारे चैनल को Subscribe करें। Okay, so please and all the best for your exam, keep learning.